नमस्कार किसान भाइयों, मैं Surya Deol फिर से हाजिर हूँ आपके अपने चैनल Agriculture Guruji में। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे गन्ने के लिए एक रामबाण खाद के बारे में। गन्ने की लंबाई, गन्ने की मोटाई और गन्ने को रोगों से बचाने के लिए आप इस खाद का उपयोग कर सकते हैं। लेकिन एक बात का ध्यान रखिएगा कि मैं लगातार वीडियो बना करके दे रहा हूं, तो आपको कोई भी कीटनाशक या कोई भी ग्रोथ प्रमोटर लगातार नहीं डालना है। यदि आपने आज की डेट में ग्रोथ प्रमोटर या किसी कीटनाशक का उपयोग किया है तो आपको अगली बार कम से कम 35 से लेकर 40 दिन का अंतर अगले ग्रोथ प्रमोटर, अगले इंसेक्टिसाइड या फिर अगले स्प्रे में रखना होता है। क्योंकि मैं लगातार वीडियो आपको बना करके दे रहा हूँ, अच्छी अच्छी जानकारी देने की आपको कोशिश कर रहा हूँ, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपको सभी उर्वरक, सभी खाद अपने गन्ने की फसल के अंदर डालने हैं। जिन किसान भाइयों ने अभी तक किसी भी खाद का, किसी भी कीटनाशक का उपयोग नहीं किया है, वे इसका उपयोग कर सकते हैं। बात करें इसका उपयोग आप कितने दिन की फसल में कर सकते हैं, तो जब आपकी गन्ने की फसल जो है लगभग 100 दिन से ऊपर की होती है, तब आप इस कीटनाशक का, इस ग्रोथ प्रमोटर का उपयोग कर सकते हैं, जिसके बारे में आज मैं आपको जानकारी देने वाला हूं। तो उम्मीद है मैं आपको बिल्कुल सही तरीके से समझा चुका हूं कि आपको किसका उपयोग किस समय पर करना है। तो आज हमने वीडियो में 5 कमेंट लिए हैं जो लगभग सभी किसान भाइयों के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी हैं। पहला कमेंट है आशीष राठी जी का। ये कह रहे हैं, सर पौधे गन्ने में फटेरा तथा थायोमेथोक्सम डाला था, आज 4 दिन हो गए हैं, लेकिन टॉप बोरर के लक्षण दिख रहे हैं कहीं कहीं, तो अब क्या करें, ऊपर से बारिश स्टार्ट हो रही है, रिप्लाई ज़रूर करें। तो आशीष राठी जी, यदि अभी आपको इसे डाले हुए लगभग 4 दिन हुए हैं तो घबराने वाली बात नहीं है, ये लगभग 4 से 5 दिन के अंदर बिल्कुल टॉप बोरर को हटा देगा, परेशानी वाली कोई बात नहीं है। अगला कमेंट है कौशल जी का। ये कहना है, सर फटेरा और थायोमेथोक्सम का रिजल्ट कैसा रहेगा, प्लीज़ रिप्लाई सून। इसका रिजल्ट बहुत अच्छा आपको देखने को मिलेगा, आप इसका एक बार उपयोग करके देख सकते हैं। अगला कमेंट है रोहित मलिक जी का। ये कहना है, गुरुजी नमस्कार, पोटास को गन्ना बंधाई के बाद में डाल सकते हैं क्या? जी हाँ, आप बिल्कुल गन्ने की बंधाई के बाद इसे डाल सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। अगला कमेंट है जाकरिया चौधरी जी का। ये कहना है, सर मैंने अपने पौधे गन्ने में खाद में मिलाकर सागरी का यूज किया, फिर उसके कुछ दिन बाद मैंने जिब्रेलिक और NpK 19-19 का स्प्रे किया, लंबाई तो बढ़ गई लेकिन पीलापन नज़र आ रहा है, प्लीज़ हेल्प मी। तो आप अपने गन्ने की फसल के अंदर एक तो Sulphur ले लीजिए लगभग 4 से लेकर 5 किलोग्राम, और यूरिया ले लीजिए लगभग 30 से लेकर पैंतीस किलो पैंतीस किलोग्राम, दोनों को मिक्स करके अपने गन्ने की फसल के अंदर डाल दीजिए। 8 दिन के अंदर आपका गन्ना पहले जैसा काला हरा भरा हो जाएगा। किसान भाई, हमारा जो आखिरी कमेंट है वो है मयंक त्यागी जी का। ये कह रहे हैं, पोटास, कालिया, Sulphur, कैल्शियम नाइट्रेट और यूरिया एक साथ डाल सकते हैं क्या, प्लीज़ बताइएगा। तो देखिए इतने सारे ये आपको एक साथ नहीं डालने हैं, बिल्कुल नहीं डालेंगे आप एक साथ। इनमें से दो एक बार डालिए और दो एक बार डालिए, तब आपको ज़्यादा अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। अब बात कर लेते हैं आज के टॉपिक की। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो गन्ने के लिए एक रामबाण खाद। तो गन्ने के लिए रामबाण खाद जो मैंने मैं आपको बता रहा हूँ, ये फार्मूला काफ़ी अच्छा है और इसका उपयोग सिर्फ वही किसान भाई करें जिन्होंने अभी तक किसी भी खाद का उपयोग अपने गन्ने की फसल के अंदर नहीं किया है, किसी कीटनाशक का उपयोग नहीं किया। यदि आप कर चुके हैं तो आपको इसका उपयोग नहीं करना है। इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं, जैसे ही आप इसे डालेंगे 24 घंटे के अंदर अंदर आपको अपने गन्ने की सिंचाई अवश्य करनी है और उसके बाद 10 से लेकर 12 दिन के बाद आपको दोबारा से अपने गन्ने की सिंचाई करनी होगी, तभी ये अच्छा रिजल्ट आपको दे पाएगा। यदि आप सिंचाई ना कर सकें तो कृपया आपसे हाथ जोड़कर निवेदन है, आप इस खाद को बिल्कुल भी उपयोग में ना लाएं। इसके लिए आपको सबसे पहले लेनी है Sulphur. और Sulphur लेनी है आपको पाउडर फॉर्म वाली। लगभग आप 2 से लेकर 3 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से यदि आप Sulphur लेते हैं तो इस समय पर जो Sulphur है आपके गन्ने की फसल के अंदर जो इस समय पर फंगस का अटैक बहुत ज़्यादा दिखाई दे रहा है, पोका बोइंग का असर बहुत ज़्यादा दिखाई दे रहा है, रेड रूट की समस्या भी इस समय पर आएगी, तो उससे निजात पाने में ये काफ़ी ज़्यादा मदद हमारी करेगा। तो आपको लगभग 2 से लेकर 3 किलोग्राम पाउडर वाली Sulphur को लेना होगा और इसके साथ साथ आपको लगभग 30 से लेकर 35 किलोग्राम यूरिया की आवश्यकता पड़ने वाली है। 35 किलोग्राम यूरिया आपको यहाँ पर लेना है, क्योंकि इस समय पर गन्ने की बढ़वार काफ़ी तेज़ी के साथ हो रही है और जब गन्ना अच्छी तरीके से बढ़वार करता है तो उसे एक्स्ट्रा कुछ खादों की आवश्यकता पड़ती है। तो यदि इस समय पर हम उसे यूरिया देंगे तो गन्ने की बढ़वार में कोई भी कमी नहीं आएगी और आपका गन्ना जो होगा वह लगातार हरा भरा बना रहेगा। इसके साथ साथ किसान भाइयों आपको लेनी है सागरिका गोल्ड। सागरिका गोल्ड यदि आप लेते हैं तो इसके अंदर 60 ऐसे पोषक तत्व हैं किसान भाइयों जो हमारे गन्ने की फसल के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी हैं और ये सागरिका के मुकाबले लगभग लगभग दो गुना ज़्यादा अच्छी है। इसके अंदर जो क्वांटिटी है, जो प्रोडक्ट इसके अंदर डाले गए हैं, जो केमिकल, जो माफ़ी चाहूँगा, जो इसके अंदर खादों का मिश्रण तैयार किया गया है वो सागरिका के मुकाबले दो गुना है। यानी कि सागरिका यदि आपने उपयोग में लाए हैं तो सागरिका से दो गुना अच्छे ज़्यादा रिजल्ट आपको ये सागरिका गोल्ड दे सकती है। तो इसकी यदि मैं मात्रा की बात करूं तो 5 से लेकर 7 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आपको सागरिका गोल्ड का भी उपयोग इसके अंदर करना है। इसके साथ साथ किसान भाइयों एक कीटनाशक के लिए मैं आपको बताना चाहूँगा, यहाँ पर आप जो है Vertako का उपयोग कर सकते हैं, लेकिन Vertako ओरिजिनल होनी चाहिए, लोकल Vertako नहीं हो। यदि आपको ओरिजिनल और नकली की पहचान नहीं है तो आप मेरे दूसरा चैनल है फर्टिलाइज़र एक्सपर्ट, उस पर मैंने एक वीडियो बना करके डाली हुई है। उस वीडियो को यदि आप देख पाएंगे तो आपको समझ में आसानी के साथ आ जाएगा कि Vertako ओरिजिनल और नकली इन दोनों की पहचान कैसे। उसमें मैंने 5 से लेकर 6 ऐसे तरीके बताए हैं जिससे आपको आसानी के साथ पता चल जाएगा। तो Vertako की मात्रा आप यहाँ पर 4 से लेके 5 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से ले सकते हैं, जो आपके गन्ने की मोटाई में भी मदद करेगा, गन्ने को रोगों से लड़ने में भी शक्ति प्रदान करेगा। तो इस तरीके से इन चारों का कॉम्बिनेशन बन जाता है। इन्हें आप मिक्स करके अपने गन्ने की फसल की जड़ों के पास में आप इसे डलवा सकते हैं, चाहे वो आपका पौधा गन्ना हो चाहे वो आपका पेड़ी गन्ना हो, दोनों में आप इसका उपयोग कर सकते हैं। काफ़ी अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएंगे। उम्मीद है मैं आपको एक सही और अच्छी जानकारी दे पाया हूँ।